देखिए, जब भी ज़िंदगी में बुरा वक्त आए तो ये सोच लीजिएगा कि ज़िंदगी में जो आपका ये बुरा वक्त आया है, ठीक है, तो ये अच्छे और बुरे दोस्तों की पहचान करने के लिए आया है। क्योंकि देखिए होता क्या है ना कि जब आपके पास पैसा होता है, सारी सुख सुविधाएँ होती है, तो लोग आपके पीछे पीछे घूमते हैं। लेकिन जैसे ही आपके पास पैसे ख़त्म हो जाते हैं या फिर आपका बुरा वक्त शुरू होता है तो आपके सारे दोस्त जो है, सारे नहीं मतलब निन्यानवे परसेंट लोग आपको छोड़ के चले जाते हैं। तो उस समय जो आपका एक दोस्त बचे या फिर आखिरी दोस्त बचे, मान के चलिए कि वही आपका सच्चा दोस्त है। तो अच्छे और बुरे लोगों की पहचान क्या होती है, बुरे वक्त में ही पता चलती है। देखिए, आज है पाँच April और आज के वीडियो में जितने भी Current Affairs हैं ये बहुत ही सिलेक्टिव है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे, दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF मिल जाएगी। और देखिए, जो लोग नए वो चैनल को Subscribe जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि महिलाओं और छात्राओं को सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए आंध्र प्रदेश का पहला सी ऑटो स्टैंड स्थापित किस स्थान पर जो है किया गया। तो देखिए, अभी हाल ही में जो है जो आंध्र प्रदेश राज्य है वहाँ पर महिलाओं और छात्राओं को सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए भारत में अपनी तरीके का पहला एक सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया गया है आंध्र प्रदेश के चित्तूर नाम के एक स्थान पर। देखिए, महिलाओं और छात्राओं को सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए जो ये सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया गया है ये अपनी तरह का पहला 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 है और इसके अंतर्गत टोटल तीन जो है ऑटो स्टैंड जिसका नाम है सी ऑटो स्टैंड स्थापित किए गए हैं। देखिए, जो तीन सी ऑटो स्टैंड हैं ये आरटीसी बस स्टैंड चित्तूर और महिला विश्वविद्यालय और तिरुपति में रुइया अस्पताल में स्थापित किया गया है। तो चित्तूर में तीन प्लेसेस पे जो है इसको स्थापित किया गया है, किसको, सी ऑटो स्टैंड को। प्रश्न घुमा के एग्जाम में कैसे पूछेगा कि किस राज्य में सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया गया, तो सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया गया है कहाँ पर, आंध्र प्रदेश राज्य के चित्तूर में। देखिए, आंध्र प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अगला है कि crunch time Narendra Modi national security crisis नामक पुस्तक को किसने लिखा है। तो देखिए, crunch time Narendra Modi national security crisis नामक पुस्तक को लिखा है श्रीराम चौलिया ने। देखिए, हाल ही में जो आपकी ये पुस्तक है crunch time Narendra Modi national security crisis, तो इस पुस्तक का अभी हाल ही में विमोचन दिल्ली में किया गया इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी के द्वारा। तो मीनाक्षी लेखी ने अभी हाल ही में इस पुस्तक का जो है विमोचन किया और ये जो पुस्तक है crunch time Narendra Modi national security crisis, ये पुस्तक देश को भारत के बाहरी विरोधियों के द्वारा उत्पन्न सुरक्षा खतरों से बचाने के लिए राज्य में बहुत आवश्यक जनता के विश्वास पर प्रकाश डालती है।
और ये पुस्तक चीन और पाकिस्तान के साथ संकट के दौरान पीएम मोदी के निर्णय लेने की श्रृंखला का विश्लेषण भी करती है। तो याद रखिएगा, crunch time Narendra Modi national security crisis पुस्तक को लिखा है श्रीराम चौलिया ने। और तीसरा प्रश्न आज का है कि हाल ही में भारतीय वायुसेना ने भारतीय वायुसेना में किस हेलीकॉप्टर के दौरान 60 साल की शानदार सेवा के उपलक्ष्य में 2 अप्रैल 2022 को हकीमपेट के वायुसेना स्टेशन में एक सम्मेलन का आयोजन किया। तो देखिए 2 अप्रैल 2022 को जो है, जो आपका चेतक हेलीकॉप्टर है, इसके 60 साल पूरा होने के उपलक्ष्य में जो है एक सेलिब्रेशन, एक तरीके से कहा जाए जैसे पार्टी होता है ना छोटा मोटा, तो उस टाइप का जो है एक सम्मेलन आयोजित किया गया था इसके बारे में बताने के लिए कि ये जो चेतक हेलीकॉप्टर है इसका क्या क्या रोल रहा, कब कब। देखिए जो चेतक हेलीकॉप्टर है इसको हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने लाइसेंस समझौते के तहत बनाया था और इसको उन्नीस सौ बासठ में भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया था। देखिए चेतक के बारे में ये दो चीज़ याद रखिएगा कि उन्नीस सौ बासठ में इसको इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया गया था और बनाया किसने इसको है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। और अगला प्रश्न हमारा है कि चौ चौंसठवें वार्षिक ग्रैमी अवार्ड में सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसको मिला? तो देखिए चौंसठवें वार्षिक ग्रैमी अवार्ड्स में सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार लीव द डोर ओपन को दिया गया है। देखिए जो आपका लीव द डोर ओपन गाना है इसके लिए ब्रूनो मार्स और डर्स्ट एमिल सेकेंड और एंडरसन, इन तीनों को जो है जो आपका ये क्या नाम है चौंसठवां ग्रैमी अवार्ड था, इसमें सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार जो है दिया गया है, तो इसको याद रखिएगा। और देखिए जो आपका ग्रैमी अवार्ड है इसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि जो आपका ग्रैमी अवार्ड है ये किस प्रकार का अवार्ड है। तो देखिए ग्रैमी अवार्ड जो है संगीत उद्योग में यानी कि म्यूजिक इंडस्ट्री में उपलब्धियों को पहचानने के लिए रिकॉर्डिंग अकादमी के द्वारा प्रदान किया जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है। और पहला जो ग्रैमी पुरस्कार है ये 4 मई उन्नीस सौ उनसठ को जो है आयोजित किया गया था और इस साल चौंसठवां ग्रैमी अवार्ड दिया गया है क्रम से, ठीक है। देखिए जो आपका ये ग्रैमी अवार्ड होता है तो उसमें जो विनर्स होते हैं उनको जो है एक सोने की पानी चढ़ी हुई ट्रॉफी और ग्रामोफोन का मतलब एक तरीके से जो लोगो वगैरह होता है तो उस टाइप का ट्रॉफी होता है उसको दिया जाता है। और यहाँ पे मेरे पास पूरी लिस्ट है ग्रैमी अवार्ड के विनर्स का और आप इसका क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे। ये पहला पेज है, इसका ले लीजिए, दूसरा पेज है आपके सामने और ये तीसरा है।
देखिए ग्रेमी पुरस्कार में मतलब सारे मत याद रखिए, इसमें याद कर लीजिए कि सर्वश्रेष्ठ, अ, क्या नाम है म्यूजिक का पुरस्कार किसको मिला, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मैंने आपको, अ, ये प्रश्न के रूप में भी दे दिया है कि सॉन्ग ऑफ द ईयर यानी कि पूरे साल का सबसे पॉपुलर सॉन्ग कौन सा रहा ग्रेमी अवार्ड में। तो ग्रेमी अवार्ड में, अ, जो आपका लीव द डोर ओपन है इसको सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया, ठीक है। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अवार्ड है। बाकी, अ, आप इसको जो है स्क्रीनशॉट लेके एक बार पढ़ लीजिएगा और तब एग्जाम में जाइएगा, क्योंकि जो कंप्लीट स्टडी यानी कि जो पूरी तैयारी होती है उसका एक अलग ही मज़ा होता है। एग्जामिनर चाहे जहाँ से पूछ ले हमको सारे उत्तर पता होते हैं। अगला है कि हाल ही में किसने ऑपरेशन उपलब्ध शुरू किया? तो देखिए ऑपरेशन उपलब्ध को रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने जो है शुरू किया है, यानी कि रेलवे सुरक्षा बल ने शुरू किया है। देखिए बिहारी में जो रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ ने अवैध टिकटिंग पर एक महीने तक चलने वाले अखिल भारतीय अभियान ऑपरेशन उपलब्ध के हिस्से के रूप में कुल चौदह सौ उनसठ दलालों को हिरासत में लिया और तीन सौ छियासठ I R C T C agent I D और छः हज़ार सात सौ इक्यावन व्यक्तिगत आईडी को अवरुद्ध कर दिया। यानी कि कहने का मतलब है ऑपरेशन उपलब्ध के दौरान आरपीएफ ने जो है उन लोगों पर जो है नकेल कसा है जो कि अवैध टिकट की बिक्री करते हैं। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने एक वेबसाइट मंदिर 360 लॉन्च किया? तो देखिए मंदिर 360 नाम की इस वेबसाइट को मीनाक्षी लेखी ने लॉन्च किया है, जो कि केंद्रीय मंत्री हैं। और देखिए टेम्पल 360 एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां पर कोई भी किसी स्थान से, यानी कि आप पूरी दुनिया में कहीं भी हों, आप जो है भारत के 12 ज्योतिर्लिंग और 4 धाम के दर्शन कर सकते हैं, जिससे लोगों को जोड़े रखने के साथ-साथ सभी का जीवन सुविधाजनक हो जाता है। और देखिए जो आपकी ये वेबसाइट है मंदिर 360, ये एक भक्त को ई दर्शन, ई प्रसाद, ई आरती और अन्य सेवाओं को करने की अनुमति भी देता है। यानी कि आप ऑनलाइन जो है मंदिर 360 से घर बैठे किसी भी ज्योतिर्लिंग का या फिर किसी भी मंदिर का आप जो है दर्शन कर सकते हैं, वहाँ से प्रसाद मंगा सकते हैं, वहाँ पे आरती में ऑनलाइन जो इसमें शामिल हो सकते हैं। अगला है कि आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप 2022 किसने जीता? तो देखिए आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप 2022 जीता है ऑस्ट्रेलिया की टीम ने, और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इंग्लैंड को हराकर जो है सातवीं बार इस खिताब पर कब्जा किया है। और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इकहत्तर रनों से जो है इंग्लैंड की टीम को हराया था, याद रखिएगा। देखिए ऑस्ट्रेलिया ने इस मैच में यानी कि जो फाइनल मैच हुआ था आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप 2022 का, तो इसमें पहले खेलते हुए कुल तीन सौ छप्पन रन का विशाल स्कोर खड़ा किया था और इसके जवाब में इंग्लैंड केवल तैंतालीस दशमलव चार ओवर में दो सौ पचासी रन बनाकर ही ऑल आउट हो गई और हार गई इकहत्तर रनों से।
देखिए जो ये स्कोर खड़ा हुआ था इस मैच में, फाइनल मैच में तीन सौ छप्पन रनों का, तो ये पुरुष और महिला विश्व कप फाइनल में दूसरा सबसे बड़ा स्कोर है। इसके पहले ऑस्ट्रेलियाई पुरुष टीम ने विश्व कप 2003 में फाइनल में भारत के खिलाफ दो विकेट पर तीन सौ उनसठ रन बनाए थे। तो ये सारी जानकारी याद रखेगा। विनर का नाम कौन क्या है? ऑस्ट्रेलिया किसको हराकर जीता है? इंग्लैंड को हराकर। कितने रनों से हराकर जीता है? इकहत्तर रनों से हराकर जीता है। और सबसे तीन चार पॉइंट मैं आपको जो है इंपॉर्टेंट बताता हूँ आपको। देखिए जो आपका आईसीसी 2022 वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप जो आयोजित किया गया था, इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रही एलिसा हेली और इंग्लैंड की सोफी एक्सेल्सन एक्लेस्टोन को जो है 21 विकेट के साथ टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली गेंदबाज के रूप में जो है चिन्हित किया गया। और 2022 आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप महिला क्रिकेट का जो है ये बाई मतलब बारहवां संस्करण था। देखिए ये टूर्नामेंट जो आपका था आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022, ये टूर्नामेंट 4 मार्च से शुरू हुआ था, 3 अप्रैल 2022 तक न्यूजीलैंड में ये आयोजित किया गया था। तो ये सारे पॉइंट्स याद कर लीजिए, एक भी प्रश्न आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा। और अगला प्रश्न है कि 350 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो देखिए 350 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी बन गए हैं। देखिए चेन्नई सुपर किंग्स के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने पंजाब किंग्स के खिलाफ 3 अप्रैल को मैदान पर उतरते ही बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली। महेंद्र सिंह धोनी इस मैच में खेलने के साथ ही 350 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी बन गए। देखिए सबसे अधिक जो है टी ट्वेंटी मैच खेलने का रिकॉर्ड जो है किसके नाम से है? रोहित शर्मा के नाम से है। रोहित शर्मा ने तीन सौ बहत्तर टी ट्वेंटी मैच खेले हैं तो अभी तक, ठीक है। और देखिए धोनी के बाद इस लिस्ट में यानी कि देखिए सबसे अधिक मैच तो रोहित शर्मा ने खेले हैं तीन सौ बहत्तर, फिर तीन सौ पचास जो है महेंद्र सिंह धोनी, उसके बाद फिर इसमें सूची में तीसरे स्थान पर आपके जो है सुरेश रैना है तीन सौ छत्तीस मैचों के साथ, और तीन सौ उनतीस मैचों के साथ दिनेश कार्तिक चौथे स्थान पर है सूची में, यानी कि सबसे अधिक टी ट्वेंटी मैच खेलने की सूची में। अगला है कि हाल ही में भारत और एशिया के सबसे अमीर शख्स जो है कौन बन गए हैं? तो देखिए भारत और एशिया के जो सबसे अमीर शख्स बन गए इनका नाम है गौतम अडानी। देखिए गौतम अडानी दुनिया के दसवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं, एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं और एशिया के हो गए तो भारत के भी हो गए, ठीक है। देखिए वर्तमान में जो अभी हाल ही में जो ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स जारी किया गया था, तो इसमें बताया गया कि जो गौतम अडानी हैं इनकी कुल नेटवर्थ कितनी है, सौ बिलियन डॉलर, ठीक है। और इसके साथ ये दुनिया के दसवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। और इसके बाद फिर नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के मुकेश अंबानी का, ये इस सूची में ग्यारहवें स्थान पर हैं। और मुकेश अंबानी की जो नेटवर्थ है ये निन्यानवे बिलियन डॉलर आंकी गई है। देखिए इस साल में अब तक अंबानी के नेटवर्थ में 9.03 बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है।
और देखिए जो आपके एलोन मस्क हैं, ये दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हुए हैं। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि दुनिया के वर्तमान में सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो एलोन मस्क हैं। उसके बाद फिर जेफ बेजोस हैं, उसके बाद फिर आपके बिल गेट्स हैं। तो ये तीन नाम याद रखिएगा आप, ठीक है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में मणिपुर सरकार ने स्पोर्ट्स डिजिटल एक्सपीरियंस सेंटर शुरू करने के लिए किसके साथ में समझौता किया, बताइए। और अगला कि हाल ही में किसने tap to pay unified payments interface की सहज सुविधा लाने के लिए नई कार्यक्षमता यूपीआई के लिए टैप टू पे लॉन्च किया, बताइए। नहीं पता तो कल का वीडियो देख लीजिएगा और सारे क्वेश्चन को रिवाइज कर डालिएगा क्योंकि ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। अगला है कि हाल ही में किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने वाल्ट डिजिटल ग्राहक जुड़ाव और पुरस्कार कार्यक्रम लॉन्च किया, बताइए। चौथा कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने 2022 से 27 की अवधि के लिए नवीकरणीय ऊर्जा नीति को मंजूरी दी, बताइए। और पांचवा कि हाल ही में केंद्र सरकार ने अरुणाचल प्रदेश के अशांत क्षेत्रों में एफ्स्पा को कितने महीने के लिए बढ़ाने की घोषणा की है, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों। देखने का पहला प्रश्न था कि निम्न में से कौन भारत का शीर्ष सब्जी उत्पादक राज्य बन गया है? तो देखिए उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा सब्जी उत्पादक बन गया है। फिर दूसरे स्थान पर आपका पश्चिम बंगाल चला गया है। और दूसरा था कि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के नए महानिदेशक कौन बने? तो देखिए इनका नाम है डॉक्टर एस राजू। और तीसरा था कि अस्पताल और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के लिए राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए व्यक्ति आपके हैं महेश वर्मा। चौथा था कि अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस कब मनाया गया? तो देखिए ये दो April को मनाया गया है। और देखिए दो April को हमने विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस भी मनाया है।